Hello friends, welcome to my YouTube channel Genius Study 2.0 पर। दोस्तों आज की इस वीडियो हम लूसेंट के टॉप 40 क्वेश्चन लेके आए हैं जो आप सभी के एग्जाम के लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड और क्वेश्चन होंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम जीके जीएस के टॉप 40 क्वेश्चन है, तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो क्लास के लास्ट में आप सभी लोग वीडियो को लाइक करना, और अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, जिससे क्या होगा कि हमारी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो फ्रेंड्स फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर पूछा गया है कि गोल्डन हेडशॉक स्कीम किससे संबंधित है। दोस्तों अगर आपको किसी भी प्रश्न का आंसर पहले से पता है तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो गोल्डन हेडशॉक स्कीम किससे संबंधित है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति से। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर टू है कि निम्न में से अफ्रीका का कौन सा एक ओपेक का सदस्य नहीं है। दोस्तों आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन है सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप सभी लोग इस प्रश्न का राइट आंसर बताएंगे कि इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि दक्षिण अफ्रीका। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर तीन है कि लोक वित्त में अधिकतम सामाजिक लाभ का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। राइट आंसर की बात करें तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी डेल्टन। ध्यान से देख लेना friends, option D Dalton. Next question बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फोर है कि नीली और श्वेत क्रांति किससे संबंधित है। चले मेरे प्यारे दोस्तों आप सभी लोग बताएंगे कि नीली और श्वेत क्रांति किससे संबंधित है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, मत्स्य पालन और डेयरी उद्योग से। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि नव मथुसियन सिद्धांत निम्नलिखित में से किससे संबंधित है। ऑप्शन है रोजगार, गरीबी, संसाधन की कमी या फिर आय। तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नव मथुसियन सिद्धांत जो फ्रेंड्स है वो संसाधन की कमी से संबंधित है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question चलिए फ्रेंड्स बताएंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि किस भारतीय राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है। तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आप सभी के स्क्रीन पर है, तो राइट आंसर आप सभी लोग बताएंगे। तो फ्रेंड्स राइट आंसर की बात करें तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आंध्र प्रदेश की। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सेवन की एकमात्र सेंचुरी है जहां जब फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सेवन की यह एकमात्र सेंचुरी है जहां कश्मीरी महामृग पाया जाता है। तो चलिए बताएंगे फ्रेंड्स कहां पर पाया जाता है कश्मीरी मृग।
तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दाचिंगम में। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दाचिंगम में। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर आठ है कि भूकंप केंद्र के ठीक नीचे बिंदु को क्या कहते हैं? दोस्तों क्वेश्चन काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फ्रेंड्स उसे कहा जाता है आर्थो सेंटर। पूछ रहा है कि भूकंप केंद्र के ठीक नीचे बिंदु को जो फ्रेंड्स है वो आर्थो सेंटर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर नाइन है कि प्रचुर कैल्शियम वाली मृदा को क्या कहा जाता है? चलिए सभी फ्रेंड्स बताएंगे कि जिसमें कैल्शियम की अधिक मात्रा होती उस मृदा को क्या कहा जाता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों उसे कहा जाता है पेडोकल। ध्यान से देख लेना फ्रेंड्स, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पेडोकल। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर टेन है कि वर्ष 2015-16 में भारत के लिए यूरेनियम का सबसे बड़ा निर्यातक कौन सा देश है? क्वेश्चन काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, तो वही मैं लेकर आया हूँ, लूसेंट के क्वेश्चन है, तो ध्यानपूर्वक जरूर पढ़िएगा। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number B Canada. Next question बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ग्यारह की दो बड़े भू समूहों को जोड़ने वाली संकीर्ण भूपट्टी को क्या कहते हैं? चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा भूसंधि कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? दो बड़े भू समूहों को जोड़ने वाली संकीर्ण भूपट्टी को फ्रेंड्स भूसंधि कहते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन बारह की मीठे पानी का सबसे बड़ा जलाशय क्या है? इनमें से आपको बताना है कि मीठे पानी का सबसे बड़ा जलाशय क्या है। तो ऑप्शन आप सभी के स्क्रीन पर है, आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा option number D glacier. Friends question number तेरह पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा बादल वर्षा के लिए उत्तरदायी है? ऑप्शन आप सभी के स्क्रीन पर है, तो आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ध्यान से देख लेना, इस प्रश्न का ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर चौदह की कन्याकुमारी से कोलंबो जाने के लिए क्या पार करना पड़ता है? तो फ्रेंड्स क्वेश्चन काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल फ्रेंड्स पाक खाड़ी जो है इसको पार करना पड़ता है। कहाँ से? कन्याकुमारी से कोलंबो जाने के लिए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर पंद्रह की दुनिया की छत यानी कि रूफ ऑफ the world निम्नलिखित में से किसको कहा जाता है? तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल फ्रेंड्स बी राइट आंसर हो जाएगा पामीर का पठार। ध्यान से देख लेना, बी राइट आंसर हो जाएगा पामीर का पठार। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सोलह की ज्वालामुखी के कप या कटोरा आकार के मुख को क्या कहा जाता है? ये क्वेश्चन अभी के एग्जाम में जल्दी जो एग्जाम हुए हैं उनमें पूछा गया था। तो फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, उन्हें फ्रेंड्स क्रेटर कहा जाता है। ज्वालामुखी की कप या कटोरा आकार मुख को जो फ्रेंड्स है क्रेटर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सत्रह पूछा गया कि वह देश कौन सा है जिसमें ड्रिप सिंचाई का प्रयोग अधिक कुशलता से किया जाता है? ऑप्शन है भारत, इजराइल, श्रीलंका या फिर इंग्लैंड। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि इजराइल। ध्यान से देख लेना फ्रेंड्स, बी राइट आंसर हो जाएगा इजराइल। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर अठारह की आर्किपेलागो अभिक्रिया निम्नलिखित में से किसकी कड़ी है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर अठारह का?
तो बिल्कुल फ्रेंड्स बी राइट आंसर हो जाएगा द्वीप। इस प्रश्न का बी राइट आंसर हो जाएगा द्वीप। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, शुक्र ग्रह का अन्वेषण करने के लिए सबसे पहले अंतरिक्ष यान का नाम क्या था? तो फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा कि शुक्र ग्रह का अन्वेषण करने के लिए सबसे पहले अंतरिक्ष यान का नाम क्या था? तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मैगलेन। इस प्रश्न का फ्रेंड्स बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की अरब सागर निम्नलिखित में से किस देश के किनारे को नहीं धोता है? तो बताएंगे फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का। तो बिल्कुल फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी केन्या। ध्यान से देखना friends, B right answer, C right answer हो जाएगा केन्या। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे तब तक आप कुछ भी नहीं कर सकते। तो आपको अगर एग्जाम में जॉब लेनी है, अगर आपको जॉब लेनी है तो आपको मैं जितनी वीडियो कराता हूं आप इसको शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखा करिए। अगर टाइम पास करना है तो ऐसी वीडियो क्लिक ही मत किया करिए। आप लोग बताएंगे कि लोहे का प्रथम पुल निम्नलिखित में से किस देश में बनाया गया है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर की बात करें तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इंग्लैंड देश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र जो फ्रेंड्स है इसका निर्देशक कौन है? तो राइट आंसर आप सभी लोग बताएंगे। तो बिल्कुल फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा रतन कुमार सिन्हा। इस प्रश्न का फ्रेंड्स सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की अफ्रीका का सबसे बड़ा देश कौन सा है? मेरे प्यारे दोस्तों आप लोग बताएंगे कि अफ्रीका का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अल्जीरिया। इस प्रश्न का फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अल्जीरिया। दोस्तों आप लोगों को मैं एक अच्छी बात बताना चाहता हूं, अगर आप सच में मेहनत करते हैं तो अगर आप लोग इस दस मिनट की वीडियो को आप पूरा नहीं देख सकते हैं तो फिर आप अपनी लाइफ में कभी सफल नहीं हो पाते हैं। क्योंकि अगर आप दस मिनट मेरी वीडियो को टाइम नहीं दे सकते तो आप दस घंटे की पढ़ाई कैसे कर पाएंगे। तो आप अगर इस वीडियो को पहले देखिए, उसके बाद समझिए, फिर आप अपनी तैयारी से कंप्रोमाइज करिए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा ट्वेंटी फोर कि कार्ल मार्क्स की पुस्तक दास कैपिटल कब प्रकाशित हुई? चलिए कौन से सन में प्रकाशित हुई थी कार्ल मार्क्स की पुस्तक दास कैपिटल? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा यानी कि ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, यानी कि अठारह सौ सड़सठ में। तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव की उन्नीसवीं शताब्दी के अंत में कौन सा देश सबसे बड़ी औपनिवेशिक शक्ति के रूप में उभरा? तो राइट आंसर सभी फ्रेंड्स बताएंगे। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ब्रिटेन। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स है कि भारत को प्रथम नोबेल पुरस्कार किस विषय के लिए दिया गया था? ये क्वेश्चन काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर साहित्य। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन कि निम्नलिखित में से किस लड़ाई में नेपोलियन फ्रांस की अंतिम हार हुई थी?
तो फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 27 का? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ट्रफलगर की लड़ाई। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन 28 है कि द्वितीयक विश्व युद्ध के दौरान जापान के किन शहरों में परमाणु बम गिराए गए थे? तो काफी सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि हिरोशिमा और नागासाकी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन 29 कि निम्नलिखित में से किसके पतन से फ्रेंच क्रांति का आरंभ हुआ था? ये क्वेश्चन काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैं जो बताता हूँ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, उसको आप अपनी नोटबुक में जरूर नोट करते रहिए और जरूर किसी ना किसी एग्जाम में क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बास्तील। इस प्रश्न का friends option A right answer हो जाएगा बास्तील। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन थर्टी कि किसने 26 बार ऑस्कर पुरस्कार जीता? चलिए बताएंगे। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा वाल्ट डिज्नी। इस प्रश्न का ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान से देख लीजिएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन 31 है कि अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय जो फ्रेंड्स है कहां पर स्थित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वियना में स्थित है। इस प्रश्न का option number A. Friends question number 32 के तनुड़ा अवस्था में नदी अपरदन का विशिष्ट लक्षण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अंतर्घाटी। इस प्रश्न का फ्रेंड्स सी राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान से देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन 33 की भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन कहां पर स्थित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का जो फ्रेंड्स मुख्यालय कहां पर है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बेंगलुरु में। इस प्रश्न का ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा बेंगलुरु। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 34 कि द्रव चालित क्रिया किस कारण से होने वाला एक प्रकार का अपरदन है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा प्रवाहित जल का। इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए प्रवाहित जल। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन 35 कि निम्नलिखित में से कौन सी जातियां पशुचारण का कार्य करती हैं? तो फ्रेंड्स राइट आंसर की बात करें तो बी राइट आंसर हो जाएगा मसाई। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन 36 है कि हैदराबाद अपने संग्रहालय के लिए प्रसिद्ध है, उस संग्रहालय का नाम क्या है? तो मेरे प्यारे दोस्तों उस संग्रहालय का नाम है सलारजंग संग्रहालय। Option number B right answer हो जाएगा सलारजंग संग्रहालय। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन 37 है कि पीला रंग, मझोला कद, एपिकैंथिक गोल्ड वाली तिरछी आंख किसका अभिलक्षण है? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मैंगोलाइड का। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन 38 है कि खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है, option number B. Next question बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन 39 कि पश्चिमी यूरोप का तापमान बढ़ाने के लिए कौन सी धारा उत्तरदायी होती है? तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा option number B Gulf Stream.